Hello BSc second year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 2nd year Botany के 3rd semester में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है flowering plant identification and aesthetic characteristics. Student, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपके एग्जाम पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से playlist मिल जाएगा। इस सेमेस्टर से हम लोग प्रिपेयर कर रहे थे, हम लोग कंप्लीट कर रहे थे फैमिलीज़ को, जिसके अंदर अभी तक हम कई सारी इंपॉर्टेंट फैमिलीज़ को कवर कर चुके हैं। आज के इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे Family Compositae के बारे में, या जिसे हम Asteraceae फैमिली के नाम से भी जानते हैं। इस फैमिली का जो सबसे मोस्ट रिप्रेजेंटेटिव मेंबर है वो है सनफ्लावर, तो इसे हम sun flower family के नाम से भी जानते हैं। जो सूरजमुखी का पौधा होता है वो इस फैमिली के मेंबर एक तरीके से आप कह सकते हैं रिप्रेजेंटेटिव मेंबर है। चलिए सबसे पहले डिस्कस करते हैं सिस्टमेटिक पोजीशन। स्टूडेंट, यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। यदि आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो आपका नया सिलेबस लॉन्च हुआ है बीएससी का, अगर आप उसके अकॉर्डिंग पढ़ना चाहते हैं तो भी आप इस लोग इस चैनल से जुड़ सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल लीजिए क्लासिफिकेशन या सिस्टमेटिक पोजीशन। Family Compositae को हमने डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा। स्टूडेंट, आपके माइंड में अगर ये क्वेश्चन आ रहा है कि अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाए Family Compositae के बारे में तो हम लोगों को कितना लिखना है, और ध्यान रखना है अगर Compositae आए या Asteraceae आए किसी भी नाम से आ सकता है, कोई भी इसका अल्टरनेटिव नेम जो है किसी भी नाम से आ सकता है, तो आप लोगों को ध्यान रखना है, आपको उतना ही एक्सप्लेन करना है जितना कि मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। साथ में कई बार sun flower family के नाम से भी क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो भी आप लोग यही एक्सप्लेन करेंगे। यदि आपसे लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाए तो सबसे पहले तो आप लोग सिस्टमेटिक पोजीशन मेंशन करेंगे, जिसमें आप लोग लिखेंगे division angiospermae, class dicotyledons, sub class Gamopetalae, order Asterales and family Compositae. तो सिंपली एक चीज़ आपको पता चल गया होगा कि इसे डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा गया है Family Compositae को, तो इसका क्या कारण रहा होगा। एक तो इसमें फ्लावर पाए जाते हैं, जितने भी फ्लावरिंग प्लांट है उनको एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा गया है। नंबर सेकंड, इसे क्लास डाइकोटिलिडन्स के अंदर रखा गया है, यानी कि इसके जो एम्ब्रियो होता है उसमें दो कोटिलिडन्स बनते हैं। इनकी जो पत्तियां होती हैं उनमें रेटिकुलेट वेनेशन देखने को मिलता है। सब क्लास गेमोपेटेली के अंदर रखा गया है, यानी कि इनके पेटल्स जो होते हैं वो फ्यूज रहते हैं। यानी कुछ रीजंस हैं जिनके कारण इन्हें इस सिस्टमेटिक पोजीशन के अकॉर्डिंग अरेंज किया गया है, तो आप लोगों को उसका रीजन पता होना चाहिए। अगर सीरीज इसे इन्फरी के अंदर रखा गया है, यानी कि ओवरी जो होगी इसमें इंफीरियर होती है। अब हम डिस्कस करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, यानी कि वितरण। Compositae एंजियोस्पर्मी का सबसे विशाल यानी कि लार्जेस्ट फैमिली है, इसमें बहुत सारे फ्लावरिंग प्लांट आते हैं। इस कुल के अंतर्गत लगभग 950 जेनेरा और 20,000 स्पीसीज आती हैं। अगर हम इंडिया की बात करें तो उसमें से इंडिया में लगभग आप कह सकते हैं 700 स्पीसीज और 138 जेनेरा पाए जाते हैं। इस कुल के पौधे जो है अगर वितरण में बात करें यानी डिस्ट्रीब्यूशन में, तो world wide in distribution show करते हैं, यानी कि पूरी दुनिया में ये पाए जाते हैं। इस कुल के जो सदस्य हैं, जो मेंबर है, वो मुख्यतः मेनली ये नॉर्थ टेम्परेट रीजन में पाए जाते हैं।
अब हम डिस्कस करते हैं वेजिटेटिव कैरेक्टर के बारे में, यानी कि इसी तरह से आपको भी अपने एग्जाम पेपर की जो रिटर्न कॉपी है उसमें भी लिखते चले आना है, राइट। वेजिटेटिव कैरेक्टर्स में आपको कौन-कौन से पॉइंट्स मेंशन करने होते हैं, जैसे कि हैबिट, रूट, स्टेम और लीफ, ये चार पॉइंट आपको मेंशन करना है। हैबिट में आपको क्या लिखना है कि इस कुल के यानी इस फैमिली के जो मेंबर्स होते हैं वो एनुअल हैं। एनुअल का मतलब समझते हैं, यानी जो अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए एक वर्ष लेते हैं, यानी एनुअल भी है, बाई एनुअल भी है और पेरेनियल भी है, यानी कि बहुवर्षीय भी है। यानी एक ऐसा पौधा जो अपने जीवन चक्र को दो साल में कंप्लीट करता है वो द्विवर्षीय हो जाता है, यानी कि बाई एनुअल हो जाता है। और कुछ ऐसे होते हैं जो सालों साल तक चलते हैं तो वो पेरिनियल्स के अंदर आ जाते हैं। और सिंपली आप लोग क्या देखेंगे, हर्ब्स होते हैं, यानी इनका जो स्टेम होगा वो सॉफ्ट और ग्रीन होता है, और कभी-कभी कुछ सब्स भी आपको देखने को मिलेंगे और बड़े-बड़े ट्रीज के फॉर्म में भी आपको देखने को मिलेंगे। अब हम बात करते हैं रूट के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि वो एक पर्टिकुलर मेंबर को अज्यूम करके चलते हैं अपने माइंड में। मैंने कहा है इस फैमिली के अंदर जितने भी स्पीसीज हैं, जितने भी जेनेरा है, उन सभी का एक तरीके से यहाँ पर उनके कैरेक्टर को बताया जा रहा है, राइट। और जो सभी में कॉमन कैरेक्टर पाए जा रहे हैं उन्हीं कैरेक्टर को मेंशन किया जा रहा है। अब जैसे हम स्टेम की बात करें तो हर्बेसियस होता है, यानी कि सॉफ्ट और ग्रीन उनका स्टेम रहता है। इरेक्ट होता है, यानी ऊपर की तरफ उठा हुआ, प्रोस्टेट भी देखने को मिलता है, सॉलिड होता है और ग्रीन कलर का होता है। अगर हम पत्तियों की बात करें यानी लीव्स कैसी होती हैं, तो पत्तियां बहुत ही सिंपल होती हैं, कंपाउंड भी होती हैं, राइट, अल्टरनेट भी होती हैं, यानी कि जैसे हम इसको मेन एक्सिस मान लेते हैं तो एक पत्ती यहाँ पर है, एक पत्ती यहाँ पर है, एक पत्ती यहाँ पर है, यानी एक तरीके से हम क्या देख रहे हैं, अल्टरनेशन, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, इस प्रकार से अल्टरनेशन देखने को मिलता है। अपोजिट भी है, अल्टरनेट के बाद आप लोग देखेंगे कभी-कभी अपोजिट भी होती है। अपोजिट का मतलब क्या होता है, एक पत्ती यहाँ पर है तो जस्ट इसी के अपोजिट एक पत्ती यहाँ पर है, अगर एक पत्ती यहाँ पर लीफ है तो जस्ट इसी के अपोजिट एक और लीफ है, यानी कि ये एक दूसरे के अपोजिट है, राइट। तो आपको इनके मीनिंग का पता होना चाहिए। इसके बाद वॉल में भी पाए जाते हैं, यानी चकदार होते हैं। साथ में आप देखेंगे एक्स स्टिपुलेट, यानी स्टिप्यूल इसमें एब्सेंट है, तो हम यहाँ पर क्या लगाते हैं, एक्स स्टिप्यूल। पिट्यूल प्रेजेंट है तो पिट्यूलेट होते हैं, एंड साथ में ग्लैब्रस होते हैं, यानी कि कभी-कभी रोम इसमें पाए जाते हैं और कभी-कभी रोमिल इसमें प्रेजेंट भी रहता है, यानी कि हेयरी भी होते हैं। इंटायर तथा सेरिएटेड होते हैं। इनमें जो वेनेशन जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपको मेंशन करना ही पड़ता है अगर आप लीव्स का कैरेक्टर लिख रहे हैं, इनके में रेटिकुलेट वेनेशन देखने को मिलता है। अगर आप इनकी पत्तियों को ध्यान से देखेंगे, जैसे मान लेते हैं इनकी एक पत्ती है, तो इसमें जो वेन्स गई हुई हैं इस प्रकार से इनमें क्या होता है कि एक जाल देखने को मिलता है। इन वेन्स का एक तरीके से पूरा एक नेट लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे, तो इसे हम कहते हैं रेटिकुलेट वेनेशन, राइट। अब हम देखते हैं फ्लोरल कैरेक्टर के बारे में। ये तो हमने कवर किया इनका वेजिटेटिव कैरेक्टर। अब हम देखते हैं पुष्पीय लक्षण।
पुष्पीय लक्षण में हमें पता चलता है, सबसे पहले हम लोग मेंशन करते हैं इनफ्लोरेसेंस, यानी इनमें जो फ्लावर है वो किस प्रकार से उनका अरेंजमेंट है। तो जो पुष्पक्रम जो होता है वो इसमें हेड एंड कैपिटुलम होता है। अब यहाँ पर इस डायग्राम की मदद से भी आप लोग समझेंगे। आपके माइंड में एक पर्टिकुलर जैसे सनफ्लावर है तो सनफ्लावर को आप लोग अज्यूम करके चलेंगे तो आपको पूरा पुष्पीय लक्षण समझ में आ जाएगा। इसके पुष्पक्रम के नीचे प्राय जो होते हैं वो ब्रैक्ट्स का एक इन्वॉल्यूकर पाया जाता है, राइट। अगर आप सूरजमुखी के पौधे को देखेंगे तो उसमें आप लोगों को समझ में आ जाएगा। अब हम डिस्कस करते हैं फ्लावर के बारे में। अभी तक तो हमने फ्लावर के गुच्छों की बात की, यानी कि उसमें उनका अरेंजमेंट कैसे है। अब हम एक पर्टिकुलर फ्लावर को लेकर देखते हैं कि उसके क्या-क्या कैरेक्टर होते हैं। तो जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आपको इसमें नोट, नोटिस करना है। इसमें जो फ्लावर होते हैं यानी जो प्राय होते हैं उन्हें फ्लोरेट्स कहा जाता है, पुष्पक यानी कि फ्लोरेट्स कहलाते हैं, राइट। और प्राय बहुत से छोटे-छोटे पुष्पक मिल करके विभिन्न आकृति के पुष्पक्रम बना लेते हैं। ये जो पुष्पक्रम यानी कि फ्लोरेट्स प्राय जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक तो बाहर की ओर पाए जाने वाले जिन्हें कहा जाता है मार्जिनल वंस, या जिसे हम रे फ्लोरेट्स के नाम से भी जानते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप अच्छे से ऐसे याद कर लेंगे, रे फ्लोरेट्स। और एक होते हैं सेंटर की ओर यानी केंद्र की ओर पाए जाने वाले सेंट्रल वन, इसे हम कहा जाता है डिस्क फ्लोरेट। तो आपको मेन चीज क्या याद रखना है, रे फ्लोरेट्स और डिस्क फ्लोरेट, इन दोनों में डिवाइड रहता है। रे फ्लोरेट्स क्या होते हैं, जो मार्जिनल पर पाए जाते हैं, और डिस्क फ्लोरेट क्या होता है, जो सेंटर में पाए जाते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं। प्राय इसमें जो रे फ्लोरेट्स होते हैं वो लिगुलेट होते हैं और बिंब जो होते हैं वो ट्यूबुलर होते हैं, और कभी-कभी सभी जो फ्लोरेट्स हैं वो एक ही प्रकार के हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट। हेड ऑफ कैपिटलम पर ये सभी पुष्पक यानी जो फ्लोरेट्स हैं मे एंड डिस्क फ्लोरेट एक ही प्रकार के ट्यूबुलर व एक्टिनोमॉर्फिक हो सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एजिरेटम, जैसे फॉर एग्जांपल वर्नोनिया आदि में, राइट। कुछ एग्जांपल भी आप लोग लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर जैसे लाउनिया है या सोंकस है आदि में सभी जो पुष्पक होते हैं, जो फ्लोरेट्स होते हैं वो लिक्विलेट तथा जाइगोमॉर्फिक होते हैं। अब यहाँ पर आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा, सर हम डायग्राम कौन-कौन सा बनाएं, अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन में आता है तो हमें कौन-कौन से डायग्राम मेंशन करने चाहिए। तो देखिए स्टूडेंट, दो डायग्राम जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको फ्लोरल डायग्राम जरूर मेंशन करना है। आप लोग भले ही इसकी ये सब स्ट्रक्चर को मेंशन ना करें, लेकिन फ्लोरल डायग्राम आपको जरूर बनाना होगा। अब फ्लोरल डायग्राम किसी एक मेंबर, जैसे फॉर एग्जांपल हमने सनफ्लावर का एग्जांपल लिया, तो ये दोनों के दोनों डायग्राम आपको बनाने पड़ेंगे, राइट। ये इसके रे फ्लोरेट्स का डायग्राम है और ये इसके डिस्क फ्लोरेट का डायग्राम है। ये सबसे ज़्यादा आसान है क्योंकि इसके बाद जो दूसरा मेंबर है इसमें थोड़ा आपको कठिन होगा डायग्राम बनाना, लेकिन ये डायग्राम बनाना बहुत आसान है। इसको आप आसानी से याद भी कर सकते हैं, इसका फ्लोरल फॉर्मूला भी लिख सकते हैं। स्टूडेंट, हम फ्लावर के कैरेक्टर के बारे में डिस्कस कर रहे थे। वर्नोनिया और एजिरेटम आदि में ये जो रे और डिस्क फ्लोरेट होते हैं ये बाइसेक्सुअल होते हैं। सेंटीपीडा और एरिगेरोन आदि में ये जो रे फ्लोरेट्स फीमेल तथा जो डिस्क फ्लोरेट होते हैं वो बाइसेक्सुअल होते हैं। कैंट्यूरिया में अगर हम रे फ्लोरेट्स की बात करें तो वो नपुंसक यानी कि न्यूट्रल होते हैं, राइट। सामान्य रूप से यानी कि जनरली डिस्क फ्लोरेट जो होते हैं वो ट्यूबुलर, सेंट्रल व बाइसेक्सुअल होते हैं तथा रे फ्लोरेट जो होते हैं वो आउटर, यूनिसेक्सुअल तथा लिगुलेट होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल गेंदे का अगर आप फूल, फूल देखें या सूरजमुखी के फूल में देखें तो ये सब उसका एग्जाम्पल है। देखिए जो सेकंड डायग्राम है, ये डायग्राम भी आप लोग बना सकते हैं, लेकिन सबसे जो आसान डायग्राम है वो सूरजमुखी का ही है और सूरजमुखी इनका मेन रिप्रेजेंटेटिव मेंबर है, तो आप लोग उसको के बारे में एक्सप्लेन कर सकते हैं, उसका डायग्राम भी बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं डिस्क फ्लोरेट के बारे में, राइट। यह सेसाइल होता है, रेगुलर होता है, एक्टिनोमॉर्फिक होता है, सिमेट्री के बेस पर कंप्लीट होता है, बाइसेक्सुअल होता है और ब्रैक्टिएट यानी ब्रैक्ट अगर प्रेजेंट है तो ब्रैक्टिएट भी होता है और इपीगाइनस होता है, राइट। नंबर सेकंड पर अगर हम इनके कैलिक्स की बात करें तो प्राय पेटल्स होते हैं और ये गैमोपेटलस कंडीशन यानी पेटल्स अगर फ्यूज हैं तो गैमोपेटलस कंडीशन पाई जा रही है, ट्यूबुलर होते हैं और इसमें जो एस्टिवेशन है वो वेलवेट एस्टिवेशन पाया जाता है। एस्टिवेशन के टॉपिक को बहुत अच्छी तरह से मैं डिस्कस कर चुका हूँ यूट्यूब पर, आप लोग जाकर देख सकते हैं। अगर हम एंड्रोशियम की बात करें तो इसमें पांच स्टेमेंस होते हैं और यहाँ पर दललग्न है। अब यहाँ पर सिंपली आप लोग क्या देखेंगे, इपीपेटलस कंडीशन पाई जा रही है, यानी कि स्टेमेंस जो होते हैं वो पेटल से अटैच रहते हैं और ये जो पेटल्स हैं वो अल्टरनेट होते हैं और इसके एंथर लोब जो होते हैं वो इंट्रोस बाइसेल्ड होते हैं और सिनजेनेसिस कंडीशन पाई जा रही है तथा लंबी दरारों द्वारा फटने वाले होते हैं। इन स्टेमेंस के जो फिलामेंट्स होते हैं वो फ्री रहते हैं, इसीलिए यहाँ पर सिनजेनेसिस कंडीशन है। अगर हम गाइनोशियम की बात करें तो ये प्राय बाइकार्पेलरी होते हैं, यानी दो कार्पल्स होते हैं, सिनकार्पस कंडीशन भी पाई जाती है। अंडाशय जो ओवरी होती है वो यूनिलोक्यूलर होती है, यानी कि एक लोक्यूल पाया जाता है। इंफीरियर तथा एनाट्रोपस ओव्यूल युक्त होता है और इसमें जो प्लेजेंटेशन है वो बेसल प्लेजेंटेशन होता है और स्टाइल सिंपल होती है तथा स्टिग्मा जो होता है वो बायलॉप्ड होता है, राइट। फ्रूट इसमें जो है सिंपली आपको सिप्सेला टाइप का होता है और सीड नॉन एंडोस्पर्मिक होता है। फ्रूट एंड सीड को डिस्कस करने के बाद अगर हम इसके फ्लोरल फॉर्मूला के ऊपर ध्यान दें तो ये एक्टिनोमॉर्फिक, बाइसेक्सुअल, अगर आप लोग इसमें ध्यान से देखें तो एंड्रोशियम में जो स्टेमेंस की संख्या है वो पाँच है और वो आपस में फ्यूज है तो हमने ब्रैकेट में किया हुआ है। और ये जो स्टेमेंस है ये पेटल से अटैच है, ईपीपेटलस कंडीशन है तो हमने इस प्रकार से एरो का निशान दिया गया है। इसके बाद गाइनोशियम में आप लोग देखेंगे तो बाइकार्पेलरी होता है, इसलिए हमने यहाँ पर दो लिखा है और वो आपस में फ्यूज रहते हैं तो इसलिए हमने ब्रैकेट में लिखा है। और ओवरी इंफीरियर है तो इसलिए हमने ऊपर की तरफ डैश लगाया है, अगर सुपीरियर होती तो नीचे की तरफ हम लोग डैश लगाते हैं, राइट। इसके बाद अगर हम रे फ्लोरेट्स के बारे में डिस्कस करें तो यह प्राय यानी जनरली बाहरी यानी कि outer, sessile, zygomorphic, irregular, ligulate, bilabiate और यूनिसेक्सुअल व फीमेल, कभी-कभी न्यूट्रल व इपीगाइनस ब्रैक्टिएट होता है। अगर हम बात करें कैलिक्स के बारे में तो प्राय यह पेपस के रूप में होता है और अगर हम कोरोला की बात करें तो प्राय इसमें फाइव पेटल्स व गैमोपेटलस कंडीशन व लेगुलेट होते हैं। एंड्रोशियम की अगर हम बात करें तो रे फ्लोरेट्स के अंदर एंड्रोशियम अनुपस्थित होते हैं। अगर हम गाइनोशियम की बात करें तो जब कभी उपस्थित होता है तो यह डिस्क फ्लोरेट की भांति होता है। इसके बाद फाइनली अगर आप लोग रे फ्लोरेट्स का फ्लोरल फॉर्मूला लिखना चाहें तो लिख सकते हैं बाइसेक्सुअल।
कैलिक्स में अगर आप देखें पेपस के फॉर्म में होता है और कोरोला में अगर आप ध्यान से देखें तो पेटल्स की संख्या पाँच है, आपस में फ्यूज है, इसीलिए हम इसको ब्रैकेट में लिखते हैं। एंड्रोशियम इसमें एब्सेंट होता है, यानी कि इसमें जो अगर हम बात करें स्टेमेंस की संख्या तो जीरो होती है। गाइनोशियम में बाई कार्पेलरी है, यानी कि इसलिए हमने इसको दो लिखा है और इसको ये आपस में फ्यूज होते हैं इसलिए हमने इसको ब्रैकेट में लिखा है। और ओवरी जो होती है वो इन्फीरियर होती है, इसलिए इसके ऊपर हमने डैश का निशान ऊपर की तरफ लगाया है। अगर सुपीरियर होती तो नीचे की तरफ लगाते। तो इस प्रकार से स्टूडेंट हमने इसके डिस्क फ्लोरेट और साथ में रे फ्लोरेट्स, इन दोनों के डायग्राम भी देखे और उन दोनों के कैरेक्टर भी देख लिए हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं। So finally student family Compositae के वेजिटेटिव कैरेक्टर व फ्लोरल कैरेक्टर को डिस्कस करने के बाद अब आपको यहाँ पर मेंशन करना पड़ेगा इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में आपको चार बोटेनिकल नेम याद रखने पड़ेंगे, जिसमें आप लोग कुछ ऑर्नामेंटल प्लांट्स के बोटेनिकल नेम याद कर सकते हैं, मेडिसिनल प्लांट के याद कर सकते हैं और वेजिटेबल वैल्यू के भी, राइट। कई बार दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में अलग से भी पूछा जाता है, तो वहाँ पर भी आपको चार बोटेनिकल नेम लिखने होते हैं, राइट। तो देखिए यहाँ पर सिंपली देखें तो आर्थिक महत्व के कुछ इंपॉर्टेंट प्लांट जैसे ऑर्नामेंटल यानी कि सजावटी पौधे के रूप में जैसे सूरजमुखी होता है, राइट, हेलियंथस एनस, इसका आप लोग इसका बोटेनिकल नेम भी आप लोग याद रख लेंगे, गेंदे का बोटेनिकल नेम या गुलदाउदी का बोटेनिकल नेम या जेनिया या कॉस्मोस, कुछ ऐसे हैं जो कि बहुत ईजी हैं याद करने में, आप लोग उसको लिख सकते हैं। मेडिसिनल वैल्यू के जैसे काली जीरी होता है या करणमाला होता है या जेंथियम होता है या इक्लेप्टल एल्बा होता है, ये कुछ नेम आप लोग याद कर सकते हैं जिससे कि मेडिसिन प्राप्त होता है। इसके बाद वेजिटेबल वैल्यू की बात करें तो लेक्टुका सेटिवा है, ये सैलेड के रूप में खाया जाता है। तो ये कुछ इकोनॉमिक वैल्यू के जो प्लांट है इनके नेम आपको याद रखना पड़ेगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।